येस पीपल, गुड मॉनिंग, गुड आफ्टनून, गुड इविनिंग टॉल आफ यू, कैसे हैं, सब लोग होप सो, आप सब लोग बहुत बढ़ी आ रहेंगे, मैं बता दू, मैं भी बहुत अच्छा हूँ, तो गाइस, आज हम रिवाइस करने वाले हैं, आपका टॉपिक पहली चीज तो आपका डिड़क्शन कभी भी आपके GTI से जादा नहीं हो सकता, जैसे माल लोग कोई असेसी ऐसा है, जिसका ग्रॉस टोटल इंकम है, वो 5 लेक है, तो गाइस, उसमें से डिड़क्शन मैक्जिमम 5 लेक ही हो सकता है, मिस इन सिंपल वर्ट, आपका ग्रॉस असे ओठायर होता है, जो लोटरी से वििनिग होती है, जो असे बीड़क्शन का ग्रॉस पर सिंपल होता है, तो असके सामें आपको कोई भी डिड़क्शन का बेनिफेट नहीं मिलेगा, जि descried Constitution को दो पाट में बिवाइड कर लेक है, एक तो होता है तुम्हारा पेमेंट बेस डिड़क्शन और एक होता है तुमारा इंकम बेस डिड़क्शन अब यह पेमेंट बेस डिड़क्शन क्या होता है कि जिसमें आप कुछ ना कुछ पेमेंट करोगे तो आपको डिड़क्शन मिलेगा और इंकम बेस डिड़क्शन क्या होता है कि आपकी जो इंक करते हैं, सबसे पहले हम payment related deduction उसकी बात करते हैं और payment related deduction में सबसे पहला deduction that is the ATC का specified investment, यह बड़ा ही famous deduction है ATC, ATC में सर एक बात बताईए सबसे पहले यह deduction किसको मिलेगा, guys यह deduction सिरफ individual and HUP को मिलता है, सर वो individual HUP resident होना चाहिए नहीं, resident, non-resident, कोई भी हो उससे फरक नहीं पड़ता, individual HUP को ATC का deduction मिलेगा, इसमें maximum deduction आपको 1,50,000 मिल सकता है, लेकिन question ही आता है कि हमको specified investment, तो investment कहां कहां पे करना है, तो सबसे पहले आप एक कान करो, life insurance policy ले लिए लिए और उसका premium पे करते हैं, तो आपका deduction यहाँ पे मिल जाएगा, लेकिन policy किसके लिए लेनी है, अगर individual assessi है, तो policy खुद के लिए, spouse के लिए, या फिर children के लिए लेनी है, चिल्डरन माइनर है, नॉन माइनर है, उससे कोई फरक नहीं पड़ता, आप अगर चिल्डरन के लिए life insurance policy लेते हैं, उसका premium पे करते हैं, आपको deduction मिल जाएगा, लेकिन इसमें एक चीज़ समझना, यहाँ पे एक limit होती है, प्रीमियम की, क्या premium आपका limit से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, अगर ज़्यादा है, तो एक्सेस वाले premium का deduction नहीं मिलेगा, उसमें आपको यह देखना है, कि policy ली कब है, policy अगर 14 2012 से पहले ली है, तो जितना भी आप premium पे करोगे, and that is restricted to 20% of the policy value, policy value का मतलब होता है, sum assured, अ यहाँ पे जितना आप premium पे करोगे, और 10% of policy value, whichever is lower का deduction मिलेगा, and अगर आपने policy 1 for 2013 या उसके बाद में ली है, और वो handicapped के लिए है, या पर कोई person suffering from the disability है, उसके लिए लिए है, specified disease है, उस person के लिए लिए है, तो यहाँ पे limit हो जाएगी premium paid और 15% of policy value, whichever is lower, अब एक बाद सम insurance policy के बाद एक काम करो न, PPF में पैसा डाल दो, अगर आप public provident fund में पैसा डालते हो, यहाँ पे deduction मिल जाएगा, लेकिन public provident fund में पैसा किस के लिए डालना है, या individual के case में SSC, खुद के लिए, spouse के लिए, चिल्डरन के लिए, और HEOP के case में किसी भी member के लिए, अब एक चीज salary याद रहेगा, तो salary में मैंने बताया था कि employee का contribution अगर SPF में है, RPF में, approved super animation fund में, तो वहाँ पे ignore होता है employee का contribution, but employee इसका deduction है, वो ATC में ले सकता है, या फिर आप एक काम करो न, national saving certificate में पैसा डाल दो, NSC में पैसा डाल दो, अगर आप NSC में invest करेंगे, तो यहाँ पे deduction मिले अगले साल माल लो, उस पे 8,000 का आपको interest मिला, तो interest को पहले आप other sources में taxable कर दो, और उस 8,000 पे वापस से आप ATC में deduction ले लो, तो NSC का interest है, वो भी deductible होता है under section ATC, अब एक चीज समझना, अगर आपने कोई भी house property purchase करने के लिए, या construct करने के लिए कोई loan लिया है, और loan तो उसका जो interest का repayment होता है, interest अगर आप पे करते हो, उसका deduction तो आपको 24 house property में मिल जाता है, लेकिन principal का deduction है, वो आप ATC में ले सकते हो, तो principal का deduction है, वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा, या फिर आप एक काम करो, tax saver FD में invest कर दो, tax saver FD का मतलब होता है, कि किसी भी bank के साथ या फिर post office के साथ में 5 years या उससे जादा की FD होती है, उसको हम tax saver FD बोलते है, उसमें अगर आप invest करोगे, आपको deduction मिल जाएगा, या फिर आप एक काम करो, अपने बच्चों का tuition fees पे कर दो, लेकिन maximum यहाँ पे 2 बच्चों का tuition fees है, उसका deduction मिलेगा, और उनका full time education होना च notified units होती है, ULIP की, unit linked insurance policy की, उसमें invest कर सकते है, या फिर mutual fund UTI की कुछ notified units है, उसमें invest कर सकते है, या फिर notified pension scheme of UTI mutual fund है, उसमें invest कर सकते है, या फिर आप एक काम करो ना, समरिदी, जो क्या बोलते है, सुकन्या समरिदी account scheme है, पैसा डाल दो, तो जो चोटी बच्चिया रहती है उनके नाम पे सुकन्या समरिदी account scheme parents खोल सकते है, तो parents ने अगर उनके नाम पे सुकन्या समरिदी account scheme खोला, तो उसमें जितना भी पैसा डालेंगो, उसका deduction ATC में मिलेगा, और एक और चीज़ समझना, सुकन्या समरिदी account scheme पे जो interest मिलता है, I think 8.2% interest मिलता है, हर साल वो भी पूरा exempt है, उस पे भी कोई भी tax नहीं लगता, और जब आप उसमें invest करते हो, तो आपको ATC में deduction मिल जाता है, अब एक और चीज़ समझना, जब भी आप कोई house property acquire करते हो, उस पे जो stem duty pay करते हो, registration के time पे, as well as the registration fees pay करते हो, उसका deduction आप ATC में ले सकते हो, एक और point यह बोलता अब एक बाद समझना, ATCCD क्या होता है, अभी अपन पढ़ेंगे, ATCCD new pension scheme होता है, तो new pension scheme में क्या होता है, एक तो होता है tire 1 और एक होता है tire 2, तो tire 1 में अगर कोई भी investment करेंगे, उसका ATCCD 1 में deduction मिल जाएगा, लेकिन अगर central government का employee है, और उसने जो भी तुमारा new pension scheme है, उस अगर आप investment करते हो, तो ATC में deduction मिलेगा individual HVP को, और maximum limit है, वो 1,50,000 हो जाएगी, उसके बाद next section आती है, ATCCC, ATCCC क्या बोलती है, कि LIC या किसी और insurance company का अगर pension scheme लेते हैं, अब एक बात बताओ, यहाँ उपर भी तो pension scheme cover हो रहा था, लेकिन उपर जो pension scheme था ना, वो सिरफ UTI mutual fund का था, तो UTI mutual fund के pension scheme में पैसा डाला, तो ATC में deduction लो, लेकिन अगर LIC या किसी और insurance company के pension scheme में पैसा डाला, तो ATCCC में deduction मिलेगा, pension किसको चाहिए, सिरफ individual को चाहिए, तो यहाँ पर deduction सिरफ individual को मिलेगा, and guys, maximum deduction ATCCC में आपको 1,50,000 का मिल जाएगा, चलिए, उसके बाद ए ATCCD, that is very interesting section, ATCCD क्या बोलती है, कि अगर आप contribution करते हो, central government pension scheme में, या national pension scheme में, या जिसको new pension scheme भी बोलते है, या जिसको pension scheme notified under section ATCCD भी बोलते है, या जिसको अटल pension योजना भी आप बोल सकते हो, तो मैंने क्या बोला, कि यहाँ पर इसका नाम क्या होता है, ATCCD में, new pension scheme बोलो, national pension scheme बोलो, central government pension scheme बोलो, अटल pension योजना बोलो, एक ही बात है, अब एक बात समझना है, इसमें अगर आप कोई भी contribution करते हो, तो आपको deduction कैसे मिलेगा, तो देखिए, सबसे पहले अपन employee की बात करेंगे, किसकी बात करेंगे, employee की, employee मतलब कोई भी बंदा कहीं पर job कर रहा है, that is called employee, अगर salary employee जो होता है, वो अगर खुद का जो contribution करता है, national pension scheme में, तो employee को deduction मिलेगा, under section 80 CCD, और deduction कितना मिलेगा, पता है, जितना employee ने contribution किया, और 10% of salary, whichever is lower, but salary में लेना है, basic salary plus DA in terms, DA in terms में ऐसा DA जो retirement benefit के लिए काम आने वाला है, तो देखो, सबसे पहले हम 80 CCD पढ़ रह जिसको new pension scheme, national pension scheme भी बोलते हैं, आप NPS बोलेंगे, तो मैं इसको बार-बार NPS बोलूँगा, NPS, अब एक बात समझना, NPS, pension किसको चाहिए, सिरफ individual को चाहिए, तो ये deduction भी सिरफ individual को मिलेगा, ATCCD 1 क्या बोलती है, कि अगर कोई भी employee है, और employee ने NPS में पैसा डाला, तो जित employer कोई contribution करता है, क्योंकि employee NPS में पैसा डालेगा, उसके लिए employer भी contribution करेगा, तो employer जो contribution करेगा, वो पहले taxable कर दो, आप salary head में, पहले आप सीधा उसको salary head में as a perquisite taxable कर दो, और उसके बाद employee उसका deduction लेगा, under section ATCCD 2 में, और ATCCD 2 में कितना deduction मिलेगा, पता है, जितना employer ने NPS मे contribution किया, and 10% of salary, whichever is lower, लेकिन central government employee, state government employee के लिए, यहाँ पे 10% की जगे, आप 14% ले सकते हैं, तो देखिए, पहली बात, आपन बात कर रहे है, employee की, अगर employee खुद का contribution NPS में करता है, तो employee का own contribution, और 10% of salary, whichever is lower का deduction मिलेगा, ATCCD 1 में, जो employer ना contribution किया, पहले उसको salary head में taxable कर दो, उ ATCCD 2 में deduction कितना मिलेगा, जितना employer ना contribution किया, और 10% of salary, whichever is lower, लेकिन employee अगर central government, state government का employee है, तो 10% की जगे, आपको 14% लेना है, अब एक और चीज़ समझना, यह तो बात हो गई, employee के लिए ATCCD 1 and ATCCD 2 का, अब एक चीज़ समझना, अगर कोई बंदा self-individual है, मैं self-employed है, जैसे म मैं, मैं एक business में नोगर की, ठीक है, मैं salary employee नहीं हूँ, तो क्या मैं भी NPS में पैसा ढाल सकता हूँ, answer is yes, मैं भी ढाल सकता हूँ, मुझे deduction मिलेगा ATCCD 1 में, कितना deduction मिलेगा, जितना मैंने contribution किया, और 20% of the gross total income, whichever is lower, 20% of the gross total income and जितना मैंने contribution किया, whichever is lower है, उतना deduction मुझे ATCCD 2 में नहीं मिलेगा, अब एक और चीज़ समझना, एक section होती है, that is the ATCCD 1B, ATCCD 1B क्या बोलती है, कि जैसे देखो, जो employee है, वो employee या फिर other individual, अगर ATCCD 1 में जो deduction ले रहे है, वो अगर उधर पूरा deduction नहीं ले पाए, तो वो ATCCD 1B में 50,000 तक का deduction ले सकते है, own contribution पे, मैंने क्य employee या other individual, अगर ATCCD 1 में पूरा deduction नहीं लेना चाते है, या नहीं ले पाए, तो वो ATCCD 1B में 50,000 तक का deduction ले सकते है, एक example लेता हो, मानलो, मैंने खुदने contribution किया, यहाँ पे 1,40,000 का, for an example, मैंने 1,40,000 का contribution किया, and guys, मेरा GTI का 20%, मानलो 1,00 आया, तो मुझे deduction कितना मिलेगा, य लेकिन मैंने excess contribution, 40,000 का, तो excess contribution है, तो 40,000 का deduction मैं ATCCD 1B में ले सकता हूँ, बट क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ, कि 80CCD 1B पहले ले लू, 50,000, और बाकी वाला 90,000 में यहाँ पे लू, ATCCD 1 में क्या वैसा कर सकता हूँ, answer is yes, मैं वैसा भी कर सकता हूँ, और practical life में ऐसा ही करना चा लेकिन था, मानलो, 1,004,000 was my contribution, and guys, suppose 1,002,000 is the 20% of GTI, तो मुझे deduction 1,002,000 मिलेगा यहाँ पे, अब एक बात बताओ, क्या 40,000 का deduction नहीं मिला, वो ATCCD 1B में ले सकता हूँ, answer is yes, ले सकता हूँ, तो 1,002,000 यहाँ लिया, total 1,004,000, क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ, कि 80CCD 1B पहले 50,000, और बाकी का 90,000, वन में ले लूँ, ऐसा कर सकता हूँ, answer is yes, मैं ऐसा भी कर सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, चलिए, उसके बाद एक और चीह समझता, जब भी आप अगर NPS का account close कर देते हैं, आपका जो NPS का account है, वो NPS का account अगर आप close कर देते हैं, तो उस particular case में ज उसके legal hair को NPS से पैसा मिलेगा, वो पूरा exempt है, अगर किसी की death हो गई और उसके legal hair को पैसा मिलेगा, वो पूरा exempt है, एक और चीह समझदा, अगर recognize provident fund and superannuation fund में जो पैसा पड़ा था, अगर मैं NPS में transfer करा देता हूँ, तो उस पे कोई भी tax treatment नहीं है, वो पूरा ही exempt है, एक 25% तक जो भी withdraw करेगा वो exempt है, जैसे मालो employee ने contribution किया था 10 lakh का, तो 10 lakh में से 2 lakh 50,000 तक वो tax free है, वो withdraw कर सकता है, वो exempt हो जाएगा, अब एक और चीह समझना, ATC जो था, ATC का limit कितना था आपका, 1 lakh 50,000, ATCCD में तो कोई limit ही नहीं है, अब एक चीह समझना, एक section टांग अड़ात section 1, यह तीनों मिला के कभी भी 1 lakh 50,000 से ज्यादा deduction नहीं हो सकता, क्या बोला, ATC, ATCCC and ATCCD 1, ATCCD 1, यह जो ATCCD 1 है वो, यह तीनों मिला के कभी भी 1 lakh 50,000 से ज्यादा नहीं हो सकता, अब एक चीह समझना, यहाँ पे ATCCE की limit में ध्यान रखना, यह ATCCD 1 भी नहीं आता है, as well as ATCC ATCCD 2 भी नहीं आता, तो ATCCD 1 भी, ATCCD 2 है, यह नहीं आता 1 lakh 50,000 वाली limit में, बट यह ATCCD 1 है, वो आएगा, you got my point or not, yes, चलिए, next section पर चलते है, ATCCH, यह इसी साल से आई है, यह section क्या बोलती है, कि जो भी हमारे अगनी पत स्किम आई है, इंडिया में पता है, और अगनी पत म में, जो अगनी वीर रहेगा, उसको 4 साल का उसका जॉब रहेगा, उसके बाद में उसको retire कर दिया जाएगा, अब उसके लिए क्या हो रहा है, कि government भी उसके लिए कुछ contribution कर रही है, और वो अगनी वीर खुद भी उसमें कुछ contribution कर रहा है, और उसके लिए उन्होंने अगन अगनी वीर कॉर्पस फंड बनाया है, अब एक चीज़ समझना, जो employee खुद contribution करेगा उसमें, उस fund में, अगनी वीर कॉर्पस फंड में, उसका deduction उसको 80 CCH में 100% मिल जाएगा, 80 CCH 1 में 100% deduction मिलेगा उसके खुद के contribution का, और जो government contribution कर रही है, पहले वो salary में taxable होगा, और उसके उसका भी 100% deduction मिल जाएगा, under section 80 CCH 2 में, तो 80 CCH 2 में 100% deduction मिल जाएगा, अब उसके बाद में, अगर assessi को या उसके nominee को, उससे जो पैसा last में मिलेगा, वो पूरा exempt है, जो भी तुमारा अगनी वीर कॉर्पस फंड रहेगा, उससे जो पैसा last में मिलेगा, वो पूरा exempt हो जो employee है, जो अगनी वीर है, करगे ठीक है, वो खुद का contribution जो करेगा, उस पे deduction मिलेगा, 100% under section 80 CCH subsection 1, जो government ना contribution किया, employer ना contribution किया, पहले वो salary में taxable कर दो, और फिर उसका deduction ले लीजिए, 80 CCH subsection 2 में, guys 100% deduction मिलेगा, and guys इस fund से जो भी पैसा बाद में मिलेगा, वो पूरा exempt हो जाएगा, उस पे कोई भी tax नहीं लगेगा, चलिए, next section पे चलते है, 80 D, D का मतलब दवादारू ना कराने पड़े, तो दवादारू ना कराना पड़े, उसके लिए आप एक काम करो, health insurance premium pay कर दीजिए, तो medical insurance premium का अगर आप payment करते है, या central government health scheme में पैसा डालते है, या preventive health check- या medical treatment कराते है, medical treatment senior citizen के लिए होना चाहिए, अभी मैं समझाओंगा, तो देखो, अगर आप medical insurance premium pay करते है, central government health scheme में पैसा डालते है, preventive health check-up के लिए खर्चा करते है, या medical treatment करते है, तो आपको deduction ATD में मिलेगा, ATD में deduction individual achieve को मिल सकता है, individual को किसके लिए करना है, यह सब, तो individual जो है, वो करेगा किसके लिए, या तो खुद के लिए, या spouse के लिए, या parents के लिए, and dependent children, ध्यान रखना, यहाँ पे children के सामने word dependent use हुआ है, इस section में children के सामने जो word है, वो dependent word यूज हुआ है, dependent children, तो देखो, अगर कोई individual है, उसको health insurance किसके लिए कराना, या तो मैं जैसे मै हुआ हूँ, तो मेरे खुद के लिए, मेरी spouse के लिए, मेरे children के लिए, and मेरे parents के लिए, मैं health insurance वगरा करा सकता हूँ, अगर मैं H.E.Up की बात करूँगा, तो किसी भी member के लिए, अब एक और चीज़ समझना, इस section में क्या होता है, जो भी आप insurance premium pay करते हो, central government health scheme में पैसा डा चलेगा, cross check से किया तो क्या चलेगा, तो bearer check से किया तो चलेगा, cross check से किया तो चलेगा, account pay check से किया तो चलेगा, आपने किसी से भी किया, cash को छोड़के बाकी किसी भी mode से किया तो चलेगा, तो इस section में यह बोला हुआ है, कि medical insurance premium, central government health scheme and medical treatment का जो खर्चा करोगे, वो any mode other than cash होना चाहिए, लेकिन guys, preventive health check up के लिए आप cash में खर्चा कर सकते हो, preventive health check up के लिए आप cash में खर्चा कर सकते हो, लेकिन यहाँ इस section में deduction कितना मिलेगा, तो देखो, सबसे पहले मैं मेरी बात कर रहा हूँ, मेरा example लोगा, मेरा खुद का, मेरी spouse का and मेरे dependent children का, इन तीनों का मिला के, मेरा खुद का, मेरी spouse का and मेरे dependent children का, हम तीनों का मिला के, maximum deduction में 25,000 का ले सकता हो, maximum deduction में 25,000 का ले सकता हो, लेकिन मानलो, मेरे और मेरे spouse में से, कोई भी senior citizen है, और उसके लिए अगर health insurance लिया है, तो यह limit 25,000 से increase हो जाएगी, और मुझे maximum deduction 50,000 हमारा मिल जाएगा, त अधीनों का मिला के, maximum 25,000, but हम मैं से कोई senior citizen है, तो limit 25,000 से enhance हो जाएगी, और total 50,000 का deduction मिल जाएगा, अब एक बात समझना, मैं मेरे parents के लिए अगर health insurance कराता हूं, तो उसके लिए, उनके लिए मुझे extra deduction मिलेगा, parents में mother और father आ जाएगे, अब एक बात समझना, parents के लिए मु जाएगा, तो देखो, वापस बोल रहा हूं, मेरे खुद के लिए, मेरी spouse के लिए, मेरे dependent children के लिए, maximum 25,000, हम मैं से कोई senior citizen है, तो 50,000, मेरे parents के लिए, अलग से 25,000, और उन मैं से कोई senior citizen है, तो 50,000, अब एक चीज समझना, यहाँ पे law ये बोलता है, कि अगर कोई भी senior citizen ऐ जिसके नाम पे health insurance policy नहीं है, कोई ऐसा senior citizen है, जिसके नाम पे health insurance premium नहीं pay होता है, health insurance policy नहीं है, तो उसके लिए आप medical treatment करा सकते हो, और medical treatment का deduction यहाँ पे ले सकते हो, जैसे माल लो मेरे पापा है, पापा के नाम पे health insurance नहीं है, तो मैं उनके लिए medical treatment का deduction में ATD में ले सकता हू लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना कि यहाँ पर उसमें maximum 50,000 का medical treatment के लिए deduction ले सकते हो लेकिन क्या 50,000 additional मिलेगा parents के लिए फिर मुझे या overall parents के लिए जो limit 50,000 की रहेगी वो उसी में आएगा right answer is जो overall limit parents के लिए 50,000 की रहेगी वो उसी में आएगा या additional नहीं है पापा के लिए health insurance policy नहीं है और दोनों senior citizen है मम्मी के लिए मैंने 30,000 का premium pay किया और पापा के लिए मैंने 40,000 का medical treatment कराया तो total कितना हुआ 70,000 मुझे deduction कितना मिलेगा maximum 50,000 का deduction मिल जाएगा HUF है HUF member के लिए 25,000 बड़ जिस member के लिए health insurance policy ले रहे है अगर वो senior citizen है तो यह limit 25,000 से बढ़ जाएगी एक और चीज़ समझना यहाँ पर preventive health check-up है उस पर maximum खर्चा 5000 का ही कर सकते हो पहली चीज़ तो preventive health check-up पर खर्चा सिरफ individual कर सकता है और वो भी maximum 5000 का ही कर सकते हो और एक और चीज़ समझना यह 5000 जो है क्या यह additional limit है भई यहाँ पर जो 25,000 25,000 और जो 50,000 की limit है क्या उससे extra 5000 मिलेगा ना बाबा ना यह जितनी भी limit दे रखी है ना इसमें already वो included है 5000 और एक और चीज़ समझना यह 5000 ऐसा नहीं है कि मेरे spouse, children के लिए 5000 और परेंट्स के लिए वापस 5000 ना बाबा ना मेरा spouse, children and parents सब काम मिला के preventive health check-up के लिए आप maximum 5000 का deduction है वो ले सकते हो एक और चीज़ समझना बहुत बार क्या होता है अगर आप कोई भी ऐसी health insurance policy लेते हो जिसका multiple year के लिए है multiple year के लिए आजकल यह option है कि 5 साल के लिए आप health insurance policy ले सकते हो तो उसका deduction कैसे मिलेगा उसका 5 year में deduction मिलेगा लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना अगर आपने in between the year policy ले ली तो आपको ध्यान रखना है कि जितने year में वो policy है उतने year में आपको deduction है वो proportionate मिल जाएगा जैसे मैंने यहाँ पर एक example दे रखा है और उस example में मैंने 5 year के लिए policy लिए है वो first 11 2023 को लिए तो यह policy mature कब होगी 31st October 2028 तक तो आप यहाँ पे अगर previous year देखोगे तो total 6 previous year हो जाएगे और यहाँ पे आपको 6 installment में deduction मिल जाएगा चलिए next section पे चलते है ATDD, ATDD क्या बोलती है बता है कि अगर मानलो आपका कोई HDR है, HDR का मतलब handicap dependent relative, अगर आपका कोई handicap dependent relative है जिसको आप HDR बोलोगे, अगर आपका कोई HDR है और HDR जो है उसके लिए आप या तो treatment करा रहे हो या उसके लिए maintenance के लिए कुछ पैसा आप insurance company वगरा में कहीं पे जमा करा रहे हो देखो, यह section पहली चीज़ तो यह section सिर्फ resident individual हुआप के लिए है, ATD जो थी न वहाँ सिर्फ individual हुआ लिखा था लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ resident individual हुआप, आपको करना क्या है कि अगर आपका कोई handicap dependent relative है HDR है, अब आप बोलोगे relative में कोन आएगा, आप पे क्या है, dependent है, हुआप के लिए any dependent member of the हुआप, और वो क्या है handicap है, और आप क्या कर रहे हो, या तो उसके maintenance के लिए कुछ खर्चा कर रहे हो, या उसका कोई treatment करा रहे हो, उसके नाम पे मानलो कहीं LIC वे लिख कुछ investment कर रहे हो, तो आपको deduction यहाँ पे ATD में मिल जाएगा लेकिन यहाँ ATD में deduction कितना मिलेगा, यहाँ पे flat deduction है, अगर वो severe, पहली normal disability है, तो उस case में 75,000 का, और अगर severe disability है, जिसमें 80% और more की disability है, तो वहाँ पे आपको 1,25,000 का deduction है, वो मिल जाएगा, इसमें आपने खर्चा कितना किया, वो irrelevant है, खर्चा मानलो आपने 5 रुपया क तो भी आपको deduction यहाँ पे 75,000 या 1,25,000 का मिल जाएगा, यहाँ पे वापस में बोल रहा हूँ, कि यहाँ पे आपने actual खर्चा कितना किया, उससे कोई मतलब नहीं है, आपने actual खर्चा 10 रुपय का किया, तो भी आपको deduction 75,000 या 1,25,000 का मिल जाएगा, तो ATDD क्या होता है, आ आपको flat deduction मिलेगा 75,000 का या 1,25,000 का, अब एक और चीज समझना, next section आती है ATDDB, ATDDB का मतलब होता है, दिल देला देने वाली बिमारिया, या जिसको आप डरावनी डरावनी बिमारिया बोल सकते हो, तो दिल देला देने वाली बिमारिया, यह deduction मिलेगा, यह भी resident individual HIV को, अब dependent relative में वही, spouse, children, mother, father, brother, sister, अगर दिल देला देने वाली बिमारी हो गई, कोई ऐसी बिमारी हो गई, जैसे cancer वगएरा, एंड उसका क्या हो रहा है, treatment हो रहा है, तो treatment पे आप जो भी खर्चा करोगे, यहाँ पर deduction कैसे मिलेगा, देखो, जितना आपने actual खर्चा किया, treatment का वो लिना है, इन दोनों में से आपको क्या करना है, whichever is lower लिना है, 40,000 नॉर्मल केस में, लेकिन patient अकर senior citizen है, तो आप यहाँ पर 1 lakh लोगे, तो देखो, जितना खर्चा किया, और उसको compare करोगे 40,000 या 1 lakh से whichever is lower, whichever is lower, जैसे माल लो for an example, मेरे relative को कहीं पर specified disease हो गई, या मुझे हो ग मिलेगा, अब एक बास समझना, अगर हमने कोई insurance कराया था, और insurance का कोई भी हमको पैसा मिला, तो वो भी less हो जाएगा, मान लो insurance से हमको 15,000 मिल गया, तो 15,000 insurance से मिल गया, तो बाकी कितना बचा 25,000, तो 25,000 का deduction है, वो हमको मिल जाएगा, तो देखिए बिटा, मैं आपको बत भी क्या है, दिल देला देने वाली बीमारी है, अब एक चीज समझना, एक चीज मैं जो बोल रहा हूँ ना, वो धिहान रखना, guys, ATD वाली सीरीज ही ऐसी है, जिसमें dependent word यूज हुआ है, बाकी कहीं पे भी dependent word यूज नहीं होता, बाकी पूरे deduction topic में कहीं पे भी dependent word यूज न ना, वो सिरफ ATD की सीरीज में यूज हुआ है, बाकी कहीं पे भी आपका dependent word है, वो यूज नहीं हुआ, चलिए, next section आती है, ATU, ATU क्या बोलती है, कि अगर कोई person handicapped है, अगर कोई resident individual है, और हो handicapped है, इसमें कुछ भी नहीं करना, if any person is handicapped, he can claim directly deduction 75,000 और 1,25,000, depends on the disability, अगर normal disability ह 75,000 का flat deduction है, severe disability है, 1,25,000 का flat deduction है, इसमें कुछ नहीं करना, if any person is a handicap, that person can claim the deduction 75,000 और 1,25,000, चलिए, next section आती है, ATE, E का मतलब होता है, education, अगर आपने कोई educational loan लिया है, education loan लिया है, higher education के लिए, higher education का मतलब होता है, कोई भी ऐसा course कर रहे हो, जो बाहर भी के बाद है, कोई भी ऐ educational loan लेते हो, तो आपको, जो interest पे करोगे, उसका deduction मिलेगा, assessing कौन होना चाहिए, यहाँ पे सिरफ individual को deduction मिलेगा, और interest का deduction आपको 8 years तक मिलेगा, जब से आप interest पे करना चालू करोगे, 8 years तक आपको 100% deduction इंटरेस्ट पे मिल जाएगा, लेकिन education किसका होना चाहिए, education यहाँ भ किसी भी student का जिसके लिए आप legal guardian हो, तो education किसका होना चाहिए, या तो खुद का होना चाहिए, या फिर spouse का होना चाहिए, या children का होना चाहिए, या किसी भी ऐसे student का होना चाहिए, जिसके लिए आप क्या हो legal guardian हो, चलिए, next section ATEE, ATEE है, that is not more relevant for the examination purpose, but ये section क्या बोलती है, deduction सिर्फ individual को, अगर आपने कोई housing loan लिया था, और वो housing loan का जो interest है, उस interest का 50,000 तक यहाँ पर deduction ले सकते हो, ATEE में, अगर आप चार condition satisfied करते हो, देखो, आपने housing loan लिया, और housing loan का interest है, आप बोलोगे सर्थ, interest का deduction housing loan पे तो, पहले तो 24 house property में मिलता है, वहाँ तो मिलेगा, लेकिन आपका वहाँ पे भी पूरा नहीं होता है, जैसे for an example, your interest is 2,60,000, in case of the self-occupied property, 2,00 का deduction आप अल्रेड़ी ले चुके हो house property में, तो remaining आप 50,000 तक का deduction इस section में ले सकते हो, अगर 4 condition satisfied होती है, पहली condition, loan आपको bank या financial institution से लेना है, residential house property acquire करने के लिए, second condition यह है, कि house property जो आपने purchase कि किया था, उसका cost 50,000 से जादा नहीं होना चाहिए, third condition आपने जो loan है, वो loan आपका 35,000 से जादा नहीं होना चाहिए, and fourth condition आपका जो loan sanction हुआ था, वो previous year 16-17 में हुआ था, means from 1st April 2016 से लेके 31st March 2017 के बीच में आपका loan sanction हुआ था, and last condition यह है, कि SSC के पास एक भी house property नहीं है, एक house property नहीं है, जिस दिन loan sanction हुआ था, अगर यह 5 condition अगर आप satisfied कर लेते हो, तो आप 50,000 तक का interest का deduction ATEE में ले सकते हो, तो देखिए, ATEE क्या बोलता है, पहली चीज़ तो यह deduction सिरफ individual को मिलेगा, maximum deduction यहाँ पे 50,000 का मिलेगा, अब एक चीज़ समझता है, यहाँ पे condition क्या है, loan bank financial institutions से residential house property के लिए लेना है, दूसरा condition क्या है, house property की cost है, वो 50,000 से जादा नहीं होने चाहिए, loan 35,000 से जादा नहीं होना चाहिए, house property के लिए जो loan ले रहे हो, उसका sanction है, वो 16,17 previous year में होना चाहिए, and guys, जिस दिन loan sanction हुआ, उस दिन आपके पास एक भी घर नहीं होना चाहिए this is your first house, तो उस particular case में आप हर साल 50-50,000 का deduction यहाँ पे ले सकते हैं, अगर आप interest उस साल में pay कर रहे हैं, तो चलिए, उसके बाद एक section आती है, ATEEA, यह section को याद रखना है, यह section बोलती है कि अगर आपने residential house property acquire की, and उसके लिए अगर आपने कोई loan लिया, तो loan का interest का deduction यहाँ आप 1,50,000 तक ले सकते हैं, obviously 2 lakh का आप house property में लेंगे, अगर मालो DLP है या LOP है, तो तो पूरा interest house property में यह अलग हो जाता है, अगर LOP, DLP है, तो पूरा interest house property में यह अलग हो जाता है, SOP के case में 2 lakh वहाँ पे होगा, बाकी 1,50,000 तक, आप यहाँ पे deduction ले सकते हैं, अगर आप यह 5 condition satisfied करते हैं, 4-5 condition है, पहली condition यह है, लोन आपको bank और financial institution से लेना है, second condition यह है कि जो आपने घर acquire किया, उसका stem duty value 45 lakh से जादा नहीं होना चाहिए, जो घर आपने acquire किया, उसका stem duty value 45 lakh से जादा नहीं होना चाहिए, आपका लोन जो previous year 1920 से लेके, और 21-22 के बीच में sanction होना च बीच में आपका loan sanction होना चाहिए, तो आपका 3 years हो गया, 19-20, 21-22, so in 3 years में जो आपका loan है, वो sanction होना चाहिए, and guys, जिस दिन loan sanction हुआ, उसके पास आपके और कोई property नहीं होनी चाहिए, और कोई property नहीं होनी चाहिए, this is the first property, अगर यह 4 condition satisfied करते हो, तो आपको deduction यहाँ पे 1,50, का मिल जाएगा, तो देखिए, 80 EEA क्या बोल रहा है, करके 80 EEA क्या बोलता है, कि पहली चीज़ यह सिरफ individual को मिलेगा, आपको 1,50,000 का interest का deduction मिल जाएगा, लेकिन condition क्या है, loan आपको bank या financial institution से residential house property के लिए लेना है, दूसरी condition आपका SDV of property 45 lakh से जाधा नहीं होना चाहिए, 1920 से लेके और 21-22 में आपका loan sanction होना चाहिए, और जिस दिन sanction हुआ उस दिन आपके पास और कोई घर नहीं होना चाहिए, अगर यह all condition satisfied हो जाती है, तो आप 1,50,000 तक interest का deduction ATEEA में ले सकते हो, next section ATEEB आती है, यह section क्या बोलती है, deduction in respect of the interest on the electric vehicle, अगर आप EV loan लेते हो, देखो आज EV का जमाना है, तो EV के लिए अगर आप electronic vehicle से related कोई loan लेते हो, और individual assessi है, तो 1,50,000 का interest का deduction यहाँ पर मिल जाएगा, अब एक बात बताओ, जो लोग business वाले होते हैं, और business के लिए अगर मानलो vehicle use हो रहे, तो तो वो ऐसे भी PGP के में ले लेंगे, यह बाकी वाले जो लोग है, कि जो loan है, वो किसी bank से लेना है, financial institution से लेना है, including the NBFC, यहाँ पर NBFC से लिया तो भी चलेगा, यहाँ specifically बोला है कि आप bank से लेते हो, किसी financial institution से लेते हो, including the NBFC, अपने NBFC से लिया तो भी चलेगा, दूसरी condition, जो loan sanction होना चाहिए, वो 1-4-2019 से लेगे, 31st March 2023 के बीच में sanction हो होना चाहिए, 1920, उसके बाद 2021, 21, 22, 22, 23, यह 4 साल में आपका loan sanction होना चाहिए, and guys, deduction आप interest का सिरफ यहीं पर ले सकते हो, अगर और deduction अल्रेडी कहीं ले चुके हो, जैसे PGPP बगरा में, तो फिर interest का यहाँ पर आपको deduction नहीं मिलेगा, उसके बाद next section आती है, ATG, G का मतलब होत हम सब के लिए है, अब एक बाद समझना, इसमें दो category होती है, एक तो होती है तुमारी unlimited category और एक होती है तुमारी limited category, unlimited category का मतलब होता है, कि आपकी जितनी मर्जी है, उतना donation दो, अगर आपने 5 करोड का donation दिया, और 100% में आता है, तो पूरे 5 करोड का deduction मिलेगा, if you donated 1 करोड and if it is covered in the 100% पूरे 1 करोड का deduction मिलेगा, if it is covered in the like 50% वाले में आ रहा है माल लो, unlimited category बट 50% वाले में आ रहा है, तो जितना आप donate करोगे उसका 50% deduction मिल जाएगा, जैसे 2 करोड का donation दिया, तो 1 करोड का deduction मिल जाएगा, अब अब अपन बात करते है, unlimited category कौन कौन सी है, तो देखि लिए, national defense fund को donation करते है, prime minister national relief fund में donation करते है, prime minister Armenian working fund में पैसा डालते है, CM relief fund, CM कोई भी हो सकते है, गुजरात CM, Deli CM, कोई भी CM करके, ठीक है, बिहार CM, या फिर LG relief fund करके, जो lieutenant governor relief fund है उसमें पैसा डालते है, जلا सक्षरता समीथी में, national sports fund में, national children fund मे, national cultural fund में, सवचा भारत कोश में, Clean Ganga Fund में, National Fund for Control of Drug Abuse, या फिर आपका PM Care Fund में, या फिर कोई Army से Related Fund है, उसमें अगर आप पैसा डालते हैं तो आपको 100% deduction मिल जाएगा और Unlimited, Unlimited means कितना भी donation कर सकते हैं, कोई problem नहीं, कितना भी donation कर सकते हैं, Unlimited Category में, आपको deduction मिल जाएगा, अब इसको कैसे याद रखेंगे, आपको मैं बता हूँ, बड़ा simple है, ध्यान रखना, यहाँ पे एक सेकंड रुखना, देखिए, Unlimited 100%, उसके बाद Unlimited, आपका 50% जो है, उसमें एक ही बचाए, पहले यहाँ पे इंद्रा गांधी, राजीव गांधी हुआ करते हैं, वो सब हटा दिया, मोधिजी न बोला, बागो कर गी, ठीक है, उनको अठा दिया, तो यहाँ पे PM Drought Relief Fund है, उसमें 50% deduction मिलेगा, Unlimited, अब एक चीज समझता है, इधर देखना सब लोग, आप इसको ऐसे 50% Unlimited, एक ही है, सिरफ Prime Minister Drought Relief Fund है, उसमें 50% Unlimited, बागी कहीं पे भी PM आता है, कहीं पे भी CM आता है, कहीं पे भी LG आता है, कहीं पे भी National आता है, जिला सक्षरता समीती आता है, स्वच भारत कोश आता है, या फिर National Fund for Control Drug Abuse आता है, या आर्मी से कोई भी fund आता है, 100% deduction देने का, तो देखिए, मैंने क्या बोला, जहाँ जहाँ पी एम आता है, जहाँ जहाँ नेशनल आता है, जहाँ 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 कैटेगरी में यहाँ पे donation पे कुछ limits है, limited category का मतलब होता है, कि यहाँ पे donation पे कुछ limits है, अब limits क्या है वो अपन देखेंगे, तो देखो, limited category में दो चीजे है, एक तो आपको याद रखना फो, एक तो याद रखना है फो, और दूसरा आपको याद रखना है HTC Mobile, STC Mobile, दो चीजे आपको याद रखनी है, ठीक है, एक तो याद रखना है फो और एक रखना है HTC Mobile, फो का मतलब होता है, F का मतलब आपने family planning के लिए, अगर government को या local authority को या approved institution को donation दिया, तो देखो, आप government को, local authority को, approved institution को, promotion of family planning के लिए donation देते है, तो वो 100% deduction मिलेगा, बट वो limited category में आएगा और ओ का मतलब होता है, कि अगर किसी company ने, यहाँ पे सिरफ company के लिए है, company ने Olympic association या any other institution को for the development of infrastructure for sports in India, तो ओ का मतलब ऐसा Olympic याद रख लो, या Olympic association या any other institution को और इंडिया में अगर sports development के लिए donation दिया, तो guys ये दोनों आपके 100% limited category में आएंगे, 100% limited में क्या, 4, 4, 4, 4, F का मतलब होता है, कि family planning के लिए दिया है, और O का मतलब ऑलंपिक association या किसी और को company ने दिया, and guys वो इंडिया में sports infrastructure के increment के लिए दिया है, अब एक आता है HTC mobile, HTC mobile होता है, उसकी value 50% हो जाती है, तो 50% limited, अब H में आएगा, अगर आपने donation दिया, housing development authority को, या आपने donation दिया है, renovation या repair of any temple, T का मला है, temple, गुरुद्वारा, mosque, church, जो religious place होते है, उसके repair renovation के लिए donation दिया, C का मतलब होता है, यहाँ पे charitable, public charitable trust होते है, जो NGOs होते है, उसको donation दिया and यहाँ पे M का मतलब होता है, minority community के promotion के लिए आपने अगर donation दिया, तो यहाँ पे आपको 50% limited category में deduction मिलेगा, अब एक बाद समझना, limited category का मतलब क्या होता है, ध्यान देना, limited category means guys, कि जो भी आपका, 4 and STC mobile है, वो limited category में है, तो जितना आपने 4 and STC mobile को donation दिया, that should not be more than 10% of adjusted total income, Miss, आप एक काम करिए, कि यहाँ पे जो आपने total donation दिया है, and 10% of adjusted total income, whichever is lower है, उसको continue करिए, अब आप बोलेंगे, यह 10% of adjusted total income, बड़, adjusted total income किसको बोले, तो adjusted total income के लिए आप एक काम करिए, पहले आप एक काम के लिए gross total income ले लीजिए, but gross total income मैं से आप जितनी भी special rates वाली income है उसको हटा दीजिए, LTCG, STCG, 111A, LTCG, 112A, winning का income, उनको सबको हटा दीजिए, तो GTI, but other than special rate of income, और minus कर दीजिए, all deduction except ATG, ATG के deduction को छोड़ गे, बाकि सब आप minus कर दीजिए, जो भी बचेगा, वो ATI बचेगा, तो इस ATI का 10% और actual donation आपने जितना दिया, whichever is lower है, वो आपक 100% दे दो, और जो HTC mobile है, उस पर आपको 50% दे दो, अब एक और चीज़ समझना, इस section में आपको deduction नहीं मिलेगा, अगर 2000 से ज़्यादा का donation आपने cash में किया है, मिस 2000 से ज़्यादा का donation है, तो उस particular case में क्या करना पड़ेगा, अगर 2000 से ज़्यादा का donation है, तो उस particular case में आप एक बात समझना, आप लोग कहीं पर घर भाड़े पर लेके रहते हैं, तो उस particular case में अगर employee होता है, तो उसको HRA में deduction मिल जाता है, मतलब अगर कोई employee है, उसको HRA में deduction मिल जाता है, लेकिन अगर HRA नहीं मिल रहा, तो कोई भी employee या पर कोई self-employed है, वो ATGG में deduction ले सकता है, अगर वो rent pay कर रहा है, यहाँ पर इस section में deduction सिरफ individual को मिलेगा, कितना मिलेगा, तो यहाँ पर 3 massive whichever is lower, पहला है 5000 पर मन्त, या साल का 60,000 बोल सकता हूं, दूसरा 25% of adjusted gross total income, and third is a rent paid minus adjusted 10% of adjusted total income, या adjusted gross total income, तो देखो, मैंने क्या बोला, समझ नहीं कोशिश करना, यह deduction सिरफ individual क मिलेगा, आप अगर house भाड़े पे लेते हो, उसका rent पे करते हो, तो deduction मिलेगा, eligible deduction कितना मिलेगा, तो देखिए, सबसे पहला 5000 पर मन्त, या पूरे साल का 60,000, दूसरा 25% of तुमारा adjusted gross total income, and तीसरा rent paid minus 10% of the adjusted gross total income, whichever is lower है, उतने का deduction आपको मिल जाएगा, एक और चीज समझना, यहाँ पे जहाँ पे आप rent pay कर रहे हो, उस पे आपकी spouse, या आप, या आपका minor child, या आपका H.U.M. जिसके पास कोई भी घर नहीं होना चाहिए, वहाँ पे, वहाँ पे उसके पास कोई घर नहीं होना चाहिए, अगर वहाँ पे घर है, तो आप उस घर में रहोना, फिर बा 80 GGA ये बोलता है, कि अगर आप scientific research institution, college, university को scientific research के लिए donation देते हो, आप बोलोगे ये तो सर हमने पढ़ा था वहाँ पे, PGBP में, बट देखो जिनका business का income है, वो तो section 35 में deduction ले लेंगे, वहाँ पे था ना, वो राहूल ICU के, research association, institute, college, university को वगरा को आप अगर scientific research के लिए donation देत यहाँ condition है, 2000 से ज़्यादा का donation है, तो cash में नहीं कर सकते हैं, 2000 तक आप cash में कर सकते हो, उसके बाद ATGGB and GGC, that is donation to electoral trust and political party, तो अगर आप political party and electoral trust को donation देते हो, तो आपको deduction मिल जाएगा, अगर आप political party and electoral trust को donation देते हो, तो आपको deduction मिलेगा, कहाँ पे ATGGB, GGC में, अगर देखो Indian company ने donation दिया ना, तो Indian company को ATGGB में deduction मिलेगा, और any person other than Indian company ने donation दिया, तो ATGGC में deduction मिलेगा, deduction आपको 100% मिल जाएगा, लेकिन इसमें condition है, कि donation should not be made by any mode other than cash, अगर donation should be made by any mode other than cash कर गाए, ठीक है, आपको other than cash ही donation देना है, cash में आपने donation दिया, तो यहाँ पर आपको deduction नहीं इंडियन कंपनी ने दिया तो ATGGB में, अधर ने दिया तो ATGGC में, 100% deduction आपको मिल जाएगा, और donation आपको cash में नहीं देना, अगर आपने cash में दिया तो deduction नहीं मिलेगा, अब अपन बात करते हैं आपके income based deduction की, अब एक बात समझना, सबसे पहले हम income based deduction है, वो पढ़रे जो part C म अगर आपको चाहिए ना, और income based deduction कौन-कौन से होते हैं, पहली चीज़ तो मैं बतातू, income based deduction जो section ATIA से लेके ATRRB के बीच में आते हैं, अब आपको मैं बताओ, ATIA से ATRRB, ATIA, ATIB वगरा, वो intermediate में नहीं, CA final में आता है, अब एक बात समझना, जो ATJAA है ना, वो भी देखो, ATJAA बले तो क्या होता है, कि जब आप new employee recruit करते हो, नए employee को अगर आप job देते हो, तो उनको जितना salary पेकरों को 30% deduction मिलेगा, यह तो खर्चे का deduction है, बट इन्होंने क्या किया, जो हमारे law makers है, उन्होंने इसको income based deduction में डाल रखा है, यह basically होना चाहिए था, expenditure based deduction, बट उन्होंने क क्या कर रखा, इसको income based deduction में डाल रखा है, under part C करके तो इसको अपन income based के साथ ही पढ़ते है, तो चलिए, पहली चीज तो यह, कि income based deduction कौन से होते हैं, जो 80 IA से 80 RRB के बीच में आते हैं, आप लोग intermediate level के लिए इतना याद रखो, income based deduction के लिए आपके लिए कौन होंगे, ती 80 JAA, 80 QQB and 80 RRB, यह जो तीन deduction है, 80 QQB, 80 RRB and 80 JAA, यह तीन आपके लिए income based deduction है, जो part C वाले है, ठीक है, और AMT calculation में इन तीन को वापस से add back करना पड़ता है, ठीक है, तो चलिए, सबसे पहली चीज यह है, कि यह income based deduction आपको चाहिए ना, तो पहली चीज तो आपको अपने return में claim करना पड़ेगा, और दूसरी चीज अगर income based deduction चाहिए, तो आपको return time पर file करना पड़ेगा, जो written filing का due date रहता है, वो due date तक आपको return file करना पड़ेगा, अगर यह दोनों condition satisfied हो जाती है, तभी आपको income based deduction मिलेगा, सबसे पहला section, 80 JAA, 80 JAA का होता है, जामत आ, 80 JAA क्या ब आपका business है, आपकी auditory है, auditory है means third number आपका 1 करोड या 10 करोड से जादा है, आपकी tax auditory है and आपका business है और आप नए employee को recruit कर रहे हो, तो जितना भी employee को salary pay करोगे, emoluments pay करोगे, उसका 30% आपको deduction मिलेगा 3 consecutive year के लिए, means employee को आपने इस साल recruit किया, तो उसको इस साल जो salary pay किया, उस 30% अगले साल जो salary pay करोगे, उसका 30% अगले साल जो salary pay करोगे, उसका 30% आपको deduction मिल जाएगा, अब एक और चीज़ समझना, यहाँ पे आपके new employee recruit होने चाहिए, new का मतलब क्या हुआ, तो दियान रखना, अगर आपका first year of the business है, तो जो जो employee आप recruit करोगे, वो सब नए है, अ आपके new employee में माने जाएंगे, overall आपका increment कितना हुआ, जैसे for an example, starting में आपके पास 100 employee थे, आपने उस साल में 15 employee को join कराया, लेकिन उस में से आपके 5 employee छोड़ के चले गए, तो last में आपके पास 110 employee बचे, तो एक बात बताईए, overall आपका increment कितना हुआ, 10 हुआ, तो 10 आपके new employee लिए जाएंगे, तो देखो, first year of operation में तो क्या होता, जितने employee recruit करोगे, वो सब new है, लेकिन अगर मानलो, subsequent year of आपका जो business है, तो उस particular care में आपको देखना पड़ेगा, net increment कितना हुआ, उनको आपको new employee मानेंगे, एक और चीज़ समझना, यह deduction उनी employee के लिए ले ले सकते हो, जिनका salary आपको cash में पे नहीं करना, salary जो है, वो आपको cash में नहीं पे करना, means account पे चेक, account पे demand राप, या any mode of electronic clearing system से ही आपको salary पे करना पड़ेगा, अब एक और चीज़ समझना, यहाँ पे आपको deduction तभी मिलेगा, जब सबसे पहली condition यह है, कि उस employee का salary 25,000 या उससे कम होन है, तो उसको छोड़ दो, means employee 240 days या उससे ज़्यादा काम करना चाहिए, लेकिन in case of the, अगर manufacturing of the apparels में हो, leather में हो, या फिर आप footwear में हो, तो वहाँ पे 240 days की जगे 150 days का time देखा जाता है, 150 days या उससे ज़्यादा काम करना चाहिए, 150 days से कम काम किया है, तो आपको deduction नहीं मि तीसरा, वो participate करना चाहिए RPF में, अगर उसने RPF में participate नहीं किया है, तो वो तुमारे new employee में नहीं आएगा, and guys, employee for whom the entire contribution is paid by the government under the employee pension scheme, notified in accordance with the provision of the Employee PF and Miscellaneous Provision Act, अगर government पूरा pension scheme में पैसा डालती है, तो वो वाला employee यहाँ पे नहीं आएगा, तो देखिए, मैं बताया, आपका new employee जो है, उसमें कुछ condition satisfied करनी चाहिए, क्यों कॉंसी condition, पहली condition, उसका salary 25,000 से ज्यादा नहीं होना चाहिए, दूसरी condition, वो 240 days या उससे ज्यादा के लिए current year में job किया हो, उसने हमारे यहाँ पे, in case of the manufacturing of the footwear, appearance and leather के case में 240 days, 150 days देखा जाएगा, and guys, उसने RPF में participate किया है, and उ आपको deduction मिल जाएगा, जितना emolument पे घर रहे है, उसका 30%, अब एक और चीज़ समझना, अगर कोई employee ऐसा है, जिसने current year में 240 days काम नहीं किया, जैसे for an example, उसने current year में January में join किया, तो जैन, Feb, March, only 90 days काम किया, अब उसने अगले साल 240 days से ज्यादा काम किया है, तो क्या अगले आपको deduction मिल जाएगा, अब अगर आपको deduction चाहिए, तो आपकी books of accounts है, उसकी audit होनी चाहिए, ठीक है, and chartered account and audit report submit करेगा, up to the due date of the audit, और audit का due date क्या होता है, return filing की due date से एक महीना पहले, उसके बाद एक section आती है, ATQQB, QQB का मतलब question question book, ऐसा है याद रगो, QQB, question question book, तो अगर महलो, आपका book का royalty है, आपने कोई book लिखी है, और book किस पे लिखी है, या तो literacy पे लिखी है, artistic या scientific nature की book है, अगर कोई resident individual है, और उसको royalty मिलता है, तो royalty पहले आप other sources में taxable कर दो, उसके बाद में आपको deduction कितना लेना है, जो भी आपका eligible royalty रहेगा, और 3 lakh रुपेस, whichever is lower है, तो देखो, सबसे पहले कोई resident individual है, उसने books लिखी है, literacy, artistic, scientific, nature की, उस book पे royalty मिलती है, पहले आप taxable कर दो, और deduction आपको मिलेगा, under chapter 6 है, under section 80, QQB, deduction कितना मिलेगा, जितना आपका eligible royalty है, या 3 lakh whichever is lower, लेकिन eligible royalty का मतलब क्या होता है, जैसे मानलो books पे lump sum royalty मिलता है, तो तो जितन पे eligible royalty में लेते time, आप सिरफ 15% of value of the book sold होगे, जैसे हो सकता है, मैंने कोई artistic nature की book लिखी, मैंने किसी publisher को दी, publisher मुझे royalty दे रहा है, 20% of the book value of sold, तो taxable तो पूरा 20% होगा, लेकिन deduction purpose के लिए, आपको जब royalty लोगे eligible royalty, तो eligible royalty आपको सिरफ 15% of the value of the book sold है, उतना ही लेना है, चलि पे आपको जो भी मिलेगा, royalty, वो royalty पहले आप taxable कर दो, और उसके बाद उस पर deduction मिलेगा, resident individual को जितना आपको royalty received हुआ, या maximum 3 lakh, whichever is lower का deduction मिल जाएगा, एक और चीज़ समझना, अगर कोई royalty है, वो आपको इंडिया के बाहर से मिल रही है, अगर इंडिया के बाहर से मिल रही है, तब तक आपको क्या करना पड़ेगा, उस पैसे को इंडिया में repatriate करना पड़ेगा, तब ही deduction purpose के लिए उसको लेंगे, otherwise नहीं लेंगे, चलिए, उसके बाद में कुछ आपके other income based deduction और होते हैं, जो की under chapter 6 से part number CA में लिखा जाता है, यह other income based deduction है, एक तो ATTDA, ATTDA क्या ब interest है, पहले आप other sources में taxable कर दो, और उस पर 10,000 तक का deduction है, वो आप ATTDA में ले सकते हो, अब एक चीज़ समझना, यहाँ पर ATTDA deduction है, ATTDA क्या बोलती है, बताए, क्या अगर कोई भी senior citizen है, और senior citizen को किसी भी bank से cooperative bank के या post office से interest मिलता है, interest यहाँ कोई भी चलेगा, saving वाला, FD व deduction मिलेगा, deduction कितना मिलेगा, जितना आपका interest का amount है, और maximum 50,000, whichever is lower का deduction मिलेगा, तो जैसे कोई senior citizen है, उसको FD पे interest मिला, and saving bank पे interest मिला, total मिला के interest 70,000, तो 70,000 को other sources में taxable करो, फिर 50,000 का deduction आप ATTDA में ले लो, अब एक बात समझना, resident senior citizen है, जब ATTDA में deduction 50,000 का मिल रहा है, तो क वहाँ पे ले लो, total 60, नहीं, ऐसा नहीं होगा, maximum आपको 50,000 का deduction मिल जाएगा, चलिए, उसके बाद, next section आती है, 10AA, that is SCZ का deduction, और यह पहले जो है, last time ICI ने, इस part को दे रखा था, other third topic में, बट उसको third topic को हटा के, उन्होंने यहाँ पे दे रखा है, अब एक बाद समझना, 10AA क्या बोलती है, कि special economic zone, SCZ में, अगर आप manufacturing business करते हो, या software development करते हो, manufacturing business करते हो, software development करते हो, और आपको approval मिल गया था, SCZ में काम करनेगा, till 31st March 2020, और आपने manufacturing business चालू कर दिया है, till 31st March 2021 तक, तो आपको 15 साल तक deduction मिलेगा, 15 years तक deduction मिलेगा, कितना deduction मिलेगा, first 5 years of operation में, 100% of export profit second 5 year of operation में, आपका 50% of export profit, third 5 year of operation में, 50% of export profit, और जितना आपने SCZ reinvestment reserve में, पैसा डाला, whichever is lower है, उतना deduction मिलेगा, तो देखो, first 5 years में, 100% of export profit, second 5 years में, 50% of export profit, third 5 year में, 50% of export profit, और SCZ reinvestment reserve में, जितना आपने पैसा डाला, whichever is lower है, उतने का deduction आपको मिल जाएगा, अब एक पास स के लिए आपको क्या करना है सबसे पहले PGBP का इंकम निकालना है SEZ unit का जो special economic zone SEZ unit है SEZ unit का PGBP का income कितना है वो निकालो multiply by export turnover divided by total turnover तो क्या बोला देखो PGBP का income निकालो SEZ unit का multiply by export turnover divided by total turnover तो आपको यहाँ पर जाएगा export profit अब एक और चीज़ समझना यहाँ पर ध्यान देना कि जब भी आप यहाँ पर export turnover लेते हैं total turnover लेते हैं इस export turnover total turnover में कोई भी freight है telecommunication charges insurance है या expenses for providing service outside इंडिया यह नहीं लेना है मिस जब भी आप export turnover as well as total turnover लेते हैं आपने अगर freight का खर्चा है याँ पर telecommunication charges है इंसोरेंस charges है expenses for provide the technical service outside इंडिया है उसको आपको consider नहीं करना है मिस उसको export turnover से भी भगा देना है हटा देना है total turnover से भी हटा देना है अब एक और चीज़ समझना यहाँ पर export turnover में guys वही बाला turnover आएगा जो आपने इंडिया में ला लिया है उतना पैसा कब तक within the six month from the end of the previous year और time permitted by RBI एक बात समझना जैसे ही तुम्हारा previous year complete होता है उस previous year complete हो उससे 6 महीने के अंदर अंदर जितना turnover आपने इंडिया में पैसा ला लिया है पैसा लाया क्या वैसा वाला पैसा ला लिया है उतना ही आपके export turnover में आएगा तोटल turnover में दोनों आएगा जितना पैसा आया नहीं आया जैसे माल लो आपका 100 करोड का total turnover है, उसमें से export turnover 30 करोड था, 30 करोड में से माल लो, आप 25 करोड ही इंडिया में repatriate कर पाए within the 6 months from the end of the previous year, तो 25 करोड है, वो ही तुमारे export turnover में आएगा, अब एक और चीज़ समझना, गाइस, आपको जो SEZ reinvestment reserve में जो आप पैसा डालते हो, जैसे ये SEZ reinvestment reserve में आपको पैसा डालना पड़ता है, last 5 year में, 11 year से 15 years में, वो SEZ reinvestment reserve में जो भी आपने पैसा डालाना, उसको क्या करना पड़ेगा, उस पैसे को निकाल के, within the 3 years from the end of the previous year, in which reserve was created, मतलब reserve create किया था, उ उससे new planted machinery acquire करके put to use करना है, मिस 3 years के अंदर अंदर आपको क्या करना है, जिस year में reserve create किया, उस year का end, और उसके बाद within 3 years, आपको उस पैसे को निकाल के new planted machinery खरीदना है, और उसको आपको put to use करना है, अगर आप ऐसा करते हो, तो चलेगा नहीं किया, तो बेटा वापस से वो सब लेने के बाद last में आपको ये deduction लेना है, अब एक और जीज समाझना, ये वाला point जो है, आप इसको छोड़ सकते है, कि जब भी आप profit निकालते हो business का, तो business का profit निकालते टाइम, अगर आपको कोई cash compensatory support, duty drawback, sale of import entitlement license है, तो वो वाला इस profit में include नहीं करना, क्योंकि जब SEZ unit का profit निकालोगे, तो उस profit में cash compensatory support, duty drawback, and import entitlement license के sales से जो income होती है, वो include नहीं करना, ये deduction आपको चाहिए, तो CA का report submit करना पड़ेगा, CA से audit कराना पड़ेगा, इसमें ये business अगर आपको करना है, तो इसमें जितनी भी planted machinery है, वो सब new होनी चाहिए, but guys, इसमें दो exception है, एक जो deduction topic अपने पड़ा, अगर आप default taxation regime में जाते हो, default taxation regime 115 BSE, तो 115 BSE लेते हो, तो आपको दो deduction नहीं मिलेंगे, एक तो कौन सा नहीं मिलेगा पता है, एक तो under chapter 6A, कोई भी deduction नहीं मिलेगा, ATC से लेके ATU तक कुछ भी नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा, और ATC से लेके ATU तक कुछ भी नहीं मिलेगा, 10AA भी नहीं मिलेगा, मतलब अपनने जो ATC से पड़ा था न, ATC से लेके ATU तक कुछ भी नहीं मिलेगा, 10AA, SEZ वाला भी नहीं मिलेगा, ATQQB भी नहीं मिलेगा, ATTTN, ATTB, कुछ भी नहीं मिलेगा, लेकिन गाइस, तीन deduction मिल जाएंगे, कौन डालते है उसका, तो ये तीन deduction आपको मिल जाएंगे, इन तीन को छोड़के आपको कोई भी deduction नहीं मिलेगा, तो मैंने क्या बोला, समझ नहीं कोशिश करना, अगर आप 115 BAC default taxation regime में जाते हो, तो आपको under chapter 6 हेगा, कोई deduction नहीं मिलेगा, ATC से U तक नहीं मिलेगा, 10 AA भी नहीं मिलेगा, लेगिन क्या मिलेगा, तीन deduction मिल जाएंगे, एक तो ATJAA, जामत आवाला, ATCCD2 and ATCCH2 है, वो आपको मिल जाएगा, अब एक topic आता है alternate minimum tax या जिसको आप AMT बोल सकते हैं, अब एक बाद समझना है, ये AMT कब लगेगा, जब आप 115 BAC नहीं follow कर रहे हो अगर आप 115 BAC लेते हो ना तो AMT लगेगा ही नहीं, बट अगर आप 115 BAC नहीं लेते हो, तो आपको AMT भी लगेगा, AMT क्या होता है, देखो normal पहले आप tax निकाल दो, normal provision के हिसाब से, उसके बाद आपको AMT निकालना पड़ेगा, AMT का मतलब होता है adjusted total income का आप 18.5% निकालो, यह all assessi के लिए है, company को छोड़ के तो देखो, आपको क्या करना, पहले normal provision के हिसाब से tax निकालो, और फिर आप AMT निकालो, AMT क्या करने का adjusted total income का 18.5% and guys, adjusted total income का 18.5% and normal provision के हिसाब से tax आएगा, whichever is higher आएगा, वो आपको government को pay करना है whichever is higher आएगा, वो आपको government को pay करना है, लेकिन आप बोलोगे सर, adjusted total income कैसे निकालते हैं तो adjusted total income यहाँ निकालने के लिए बड़ा simple है, आप एक काम करो सबसे पहले आपकी जो total income है, net taxable income है वो ले रो, और उसमें तीन deduction को वापस add back कर दो, एक तो 10 AA वाला SEZ का deduction लिया है वो add back कर दो, जो आपने 35 AD में 14 business, hotel, OYO वाला hotel to star of O, hospital वाला cold chain facility, warehousing वेखरा वो सब तो वो अगर deduction लिया तो वापस add back कर दो and under chapter 6 से अगर आपने income based deduction लिये है in the heading C वाले, वो तीन deduction 80 double JAA, 80 QQB, 80 RRB इन तीनों को add back कर दो, तो देखो आपको AMT निकालने के लिए adjusted total income निकालना है, क्योंकि adjusted total income का 18.5% करना है, तो adjusted total income कैसे निकालना, उसके लिए आप एक काम करो पहले आप net taxable income ले लो total income ले लो, आपकी जो normal provision से आई, उसमें तीन deduction अगर लिए तो add कर दो, कौन गौन से, एक तो 10AA, SEZ वाला, एक तुमारा 35 AD वो 14 business वाला, और 80 double JAA, 80 QQB, 80 RRB, उसको add back कर दो, अब एक बात समझना, जब आप 35 AD को यहाँ disallowed कर रहे हो, add back कर रहे हो तो अगर 35 AD ना होता ना लिया होता, तो कितना depreciation allow होता, वो आप less कर दो जो बचेगा वो adjusted total income इस adjusted total income पे आप 18.5% ले लो, that is call your AMT अब एक बात समझना जब आई, 18.5% लोगे तो क्या इसमें surcharge भी और add करना है, that depends on adjusted total income अगर यह adjusted total income 50 lakh से जादा है, up to 1 करोड है तो 10% surcharge add करो, 1 करोड से 2 करोड तक है तो 15%, 2 करोड से 5 करोड तक है तो 25% और 5 करोड से जादा है तो आपको 37% surcharge add करना है उसमें health and education says 4% add करना है और उसके बाद last में compare करना है कि AMT और normal tax, whichever is higher है वो pay करना पड़ेगा अब एक चीज समझना, यह AMT का funda नहीं लगेगा कब, एक तो अगर adjusted total income किसी का आता है वो 20 lakh से कम है मिस 20 lakh या उससे कम है तो आप पर AMT नहीं लगेगा और दूसरा, अगर गाईस आप लोग जो है, ध्यान रखना अगर यह deduction ही नहीं ले रहे तो आपको AMT नहीं लगेगा तो AMT उनी लोगों को लगेगा जो 10AA, 35AD या फिर 80JAA, 80QQB, 80RRB के deduction लेते हो तो आप यह समझो ना, AMT सिरफ 5 लोगों को लगेगा 10AA का deduction ले रहे हो 35AD का deduction ले रहे हो 80JAA, 80QQB, 80RRB अगर इसके deduction ले रहे हो तो ही आपको AMT लगेगा otherwise AMT नहीं लगेगा अब एक बाद समझना, एक concept आता है AMT credit AMT credit क्या होता है कि अगर मालो कभी भी आपका AMT जो है, वो normal tax से ज़्यादा है मिस जो normal tax आता है उससे AMT ज़्यादा है जिस year में आपका normal income tax ज़्यादा है as compared to AMT तो जितना difference है ना उस difference में आप क्या कर सकते है AMT credit यूटिलाइज कर सकते है तो देखो, AMT credit बनेगा कब जिस year में AMT ज़्यादा है normal tax से, उस year में AMT credit बनेगा जितना difference है वो and उसको यूटिलाइज करेंगे जिस year में आपका normal tax ज़्यादा है AMT से, तो उस year में आप उसको AMT credit को यूटिलाइज करेंगे you got my point or not, yes so guys, this is the completion of your deduction topic so guys, आपको अच्छा लगा होगा ये revision lecture, आप इसको कम से कम 2-4 बार revision lecture को देखिए, RTP करिए RTP करिए MTP करिए, और जितने class में हमने question किये है, उस पर आप ध्यान दीजिए आप आराम से pass हो जाएंगे, attention मर लो इस बार result अच्छा रहने वाला है, but बस last कुछ days है, लगा लो अपना जितना लगा सकते हैं, जितनी आप में हिम्मत है put your 100% because मैं हमेशा बोलता हो, give your 100%, I say I will give you 50% and we need only 50% to crack the exam, so बस जल्दी ही pass होने वाले है, मैंनत करिए बाकी सब चीजे जितनी भी destruction life में चल रही है, इधर उधर की बाते, social media ये वो सब छोड़िये, आपका एक ही focus होने वाला है, exam कभी भी हो 20% के बीच में result रहने वाला है या 25% भी जा सकता है एक group का तो guys, जब result इतना ही रहने वाला है, तो जो पढ़ेंगो, वही pass होने वाले है, simple सी बात है, सबकी हाला देख जैसी है, सबको expectation था, exam की date बढ़ेगी, बट नहीं बढ़ी, कोई फरक नहीं पड़ता, जितना आपने किया है, जितनी हिम्मत है आपने उतना आप लगा लिए ठीक है, ठीक है, चलिए ठैक्स अलोट पीपल, that's enough for today from my side